हेलो गाइज, वेलकम बाक टू दू न्यू वीडियो, हेलो गाइज, इस रूफी सिंपाई, बैक विद अनधर वीडियो, एंड सबसे पले तो मुझे तुम लोगो को कुछ बताना है, मतलब स्पैसिली बस रांची के लोगों को, साथ ऑक्टूबर को वन पिस फिल्म रडा र रहते, जो भी लोग effort कर सकते हैं रांची आने का, खासकर PVR जो कि हमारे Nucleus Mall में है, तो भाई, लोग मैं तुम्हें टाइमिंग बता दूँगा, हम लोग सब साथ में जाएंगे, और चिला-चिला कर सिनेमा हॉल फाड देंगे, ठीक है, तो भाई, मैं टाइमिंग बता द मैं सोच रहा था कि पूरा का प्रलूफी बन के आऊंगा, पर वो कॉस्टूम एक्चुली 5-10 या ऐसी 11,000 का है, तो ना भाई, उतना पैसा नहीं है हमारे पास, एंडिया, I know, it's sad, बट इंडिया में कुछ ऐसे स्टेट्स हैं, जहां पे PVR नहीं है, बलकि इंडिया बट के टाइफ, जो basically student है, बट जो economically dependent है, तुम लोग try करना ticket लेने का, इससे movie को support मिल जाएगा, मैं तो भाई, खुल इस movie को 2-3 बार देखने वाला हूँ, due to some private reasons, अब हाते हैं topic पर, Edward Newgate, A.K.A. Whitebeard, एक ऐसा character लगता है मुझे, जिसको अपने life में कोई भी regret नहीं था, हा पर ना देखा जाए, तो Whitebeard अपने life में सब कुछ achieve करी चुका था, वो अपना dream पूरा कर चुका था, जो की था, family, as we know, Whitebeard एक orphan था, बचपन से ही वो अकेला रहा है, नहीं कोई family, नहीं कोई दोस्त, अब ऐसे लोगों के जिन्दगी में एक time आता है, जहां पे वे लोग उन लोगों को देखते हैं, जो की अपने life में काफी खुस है, उन पे family है, अब इसी चीज से Whitebeard भी influence हुआ, like कैसा होता है एक family का होना, ये feeling होता कैसा है, ये चीज वो पहली बार महसूस करता है rocks, pirates में, but as we know, वो ये खुद बताता है कि ये experience उसके लिए बहुत ही खराब लेकिन अगर देखा जाये तो उसको ये idea लग गया था कि अब आगे क्या करना है, और इसी तरह God Valley incident के बाद वो अपना crew बनाता है, जिसको वो family मानता है, लेकिन उसका dream जब पूरा हो जाता है, तब भी उसके पास एक और goal रहता है, और वो चीज Roger से related है, but वो चीज है क्या laugh till जाने के बाद Roger को void century, incident weapon, will of D और वो सब कुछ, ये सब चीज आपस में कैसे connected है, इन सब का Roger को idea पढ़ जाता है, इन सब का truth Roger को मालूम पढ़ जाता है, और जब Roger crew dismiss करता है, तब वो ये कहता है कि वो wide beard से मिलना चाता है, यानि कि wide beard को वो कुछ ऐसा बताना चाता था, ज सकता है, मगर wait, ऐसा भी तो हो सकता है कि वो मरने से पहले बस wide beard को goodbye कहने गया हो, लेकिन अगर ऐसा होता तो, crude is band के वक्तों यहाँ पे ओडा इस चीज को mention नहीं करते कि Roger wide beard से मिलना चाता है, क्योंकि आगे जब Roger आखरी बार wide beard से मिलता है, तब वो उसे laugh till का location बताने का offer कर सकता है, बट wide beard उसे मना कर देता है, लेकिन इसके बदले उसको will of D का actual meaning पता चलता है, और जिस तरीके से wide beard teach को कहता है कि जिस आदमी का weight Roger कर रहा है, वो तुम नहीं हो, उससे ये मालूम पड़ता है कि wide beard को actually will of D से जादा पता था, क्योंकि जब Roger will of D का meaning बता रहा होता है, तब वो starting में यही कहता है कि ये चीज बहुत जादा पुरानी है, यहाँ पर हम लोग ये safely assume कर सकते हैं कि will of D somehow, wide century और incident weapon दोनों से ही connected है, तो basically Roger ने wide beard को ये convince करा होगा कि fishman island को अपने protection में रखो ता कि incident weapon posidon safe रह सके, Roger को तो ये मालूम ही था कि posidon fishman island में ही पैदा होने वाली है, तो उसको एक safe environment देना जरूरी है, Roger को ये मालूम था कि ये काम सबसे अच्छे से wide beard कर सकता था, लेकिन फिर fishman island में जो red pony cliff था, जो कि अब missing है, उसका हुआ क्या, ये जानना है तो ये वाले वीडियो देखो, और हाँ मुझे good luck wish करना मेरा exam है, बाई!